बिहार सरकार भी चाहती है कि उन बिहार के उन लाखों गरीबों के बच्चों को पढ़ाने के लिए अच्छे काबिल और योगे सिक्षक उनके पास पहुंचें तो वैसी प्रिस्थिति के अंदर में चुनोतियां तो अच्छी मिलेंगी बच्चों को और घबराने की कौन सी क्या आपके लिए और इनके लिए पेपर अलग हो गया पूरे बिहारक के जितने भी परिक्षारती होंगे के पेड़ बैच में भारत का एक मात्र ऐसा कोचिंग संस्तान है जो अपने पेड़ बैच में रोज 14-14 घंटा पढ़ाता है बचवा कहता है कि सरबल्थे बेटे नज्याम हो गया अपी सारे चात्र ऐसे होते हैं जैसे वह पढ़ाई कर रहे हैं टेस्रीज लगा रहे हैं लेक कि इतनी बड़ी वेकेंसी साइध ही आप लोग देखे होंगे और ऐसे में ऑफिसर एकेडमी इसके लिए एक नया ही इतिहास रच रहा है ऐसे में कुछ अनोखा पहल किये हैं ससी सरंसर अब इनसे ही जानते हैं कि ऑफिसर एकेडमी क्या कुछ कर रहा है सिच्छक छात्रों क कि बात कर लें आपके पास माइक है माइक उठा के घूम जाएए पुरा बिहार का कोई सरकारी स्कूल वहां एक बच्चा आपको जरूर मिलेगा जो परिक्षा पास करके अगर टीचर बना होगा तो उस विद्याले में एक ऑफिसर एकडमी का छात्र जरूर होगा तो हमने घंठ के लिए तो आगर अगर हमने ठाना है है कि बिहार के चात्रों को सिख बनाना है तो यह सबी चात्र जो छूट गए थे जो हमसे किनी कारणों बस नहीं पढ़ पाए हैं उन चात्रों के लिए हम लेकराएं और आफर यहीं कहमको दो रुपया में पूरा पीड़े दो रूपय हम उनको हिस्ट्री जॉग्रफी क्मिस्ट्री बाइलोजी करेंट अफेर मैच्स रिंग एंसें इस्ट्री मेडवल हिस्ट्री मॉडर्न हिस्ट्री वर्ल्ल हिस्ट्री जो छात्र सिक्षक बनना चाहते हैं किसी वज़ा से अभी तक नहीं जूर पाए थे अंतिम मौका है यूज कर लीजिए और पढ़के निकल जाईए यूटूब पे तो फ्री आता है 24 गुने साथ ये तो हम सुने थे दो रुपया में पढ़ाईएगा ही कहां दो रुपया मिलेगा यूटूब यूटूब के इतिहास में ऑफिसर एकडमी का गिनीज बूक ऑफ वर्ल्ड रेकॉर्ड है 273 गंटा नौन स्टॉप सबसे अधा हमने पढ़ाया लाइब लगातार बिना रुके बिना थके पिछले डेर महिना से 2400 गंटा सातो दिन लगातार डेर महिना से लगातार मेरी क्लासेज लाइव चल रही फ्री ऑफ कॉच्ट लेकिन यूटूब और पेड़ बैच के क्लास सिर्फ दो रुपे के अंदर में पूरा रिविजन कराएंगे और कडा के दिखाएंगे और सफलता तक उनको पहुंचाएंगे आप यूटूब पर भी पढ़ा रहे हैं सर और 24 गुने साथ पढ़ा रहे हैं तो यूटूब में और अप्लिकेशन के पढ़ाई में अंतर क्य देखने को मिलेगा खासा लाव क्या होने बाला है यूटूब की क्लासे दशर इसमें लएफ यह होने वाला है कि यूटूब में अन-अर्ग्नाइज क्लासे होती हैं कभी physics हो रहा है तो अगली classes chemistry की मिलती है अगली biology की मिलती है लेकिन जब revision batch की बात आती है तो क्या बताइए आप अगर विद्यारती है आप revision करना चाहेंगे तो एक घंटा पितिहास का revision करेंगे अगला घंटा quality revision करेंगे अगला घंटा economics revision करेंगे अगला घंटा current करेंगे क्या ऐसे revision नहीं होता है आप अपने जीवन में विद्यारती रहे हैं हम लोग भी अपने जीवन में विद्यारती रहे हैं revision का मतलब है एक बिसे उठाया और उसको सुबा से लेकर अंतक साम complete कर दिया तब उसका मतलब होता है गर्वे हमें हम लोग कहते हैं कि सबसे आधा रिजल्ट आपके हां से हो इसलिए होता है क्योंकि आप बिहार के लाखों चात्रों को पेड़ बैशेज में पढ़ाते हैं तो हम बस इतना ही कहना चाते हैं कि जो छूट गया है वो भी यह ना कहें कि हमें मौका नहीं मिला अफिसरेकडमी से पढ़ने के लिए और हमने ठाना है कि बिहार के जो कुछ स्कूल बच गए हैं जहां अफिसरेकडमी के चात्र अभी तक नहीं पहुंचे टीचर के रूप में यह आखरी वेकेंसी हो लाखों की वेकेंसी है इस बार कोई छूटेगा नहीं जब टीरी वन क पर देखेंगे सर के लेपटप पर इनका वाटसप ग्रूप ओपन था और वह रूप नहीं रहा था सर मेरा रिजल्ट हो गया है मेरा रिजल्ट हो गया है मैं आपको यह दिला दिया कि लगबग पौने 12 वजए आपके आसपास का वीडियो हुआ था और लगबग डोढ़ा है सेटिंग उटिंग है देखिए एक बात समझेए आपको यह बोलने से पहले बात सोच लेना चाहिए कि चैनल वा एक बर यूटूब का खोल लीजेगा और गिल लीजेगा कि कितने टीचर पढ़ा रहे हैं 30 लोग पढ़ाते हैं और ऑफिसर एकडमी के पेड़ बैच में पहारत का इक मात्र हैसा कोचिंग संस्तान है जो अपने पेड़ बैच में रोज 14-14 घंटा पढ़ाता है बचवा कहता है कि सरबैठे बेटे नज्याम हो गया है और इभी सुन लीजे कि कोई सिलेबस कंप्लीट नहीं करता ओफिसर एकडमी डेहडर में में सिलेबस कंप्ली अपने प्रश्णों के लगातार लेवल बढ़ाये जा रहा है और इसमें मैं इसको गलत नहीं मानता हूं जब अगर बच्चों की क्वालिटी बढ़ रही है तो अब अबसे बात है कि जब नमबर और जादा हो रहे हैं तो कोई भी आदमी चाहता है कि हम क्वालिटी लें आ एवरी इंप्लॉइमेंट अर्गनेशन वंट था सेम हर लोग यही चाहता है कि मेरे पास अच्छे सचे करमचारिया है बिहार सरकार भी चाहती है कि उन बिहार के उन लाखों गरीबों के बच्चों को पढ़ाने के लिए अच्छे काबिल और योग्य सिक्षक उनके पास प रिविजन करना है और बिहार में कुछ जो स्कूल बच गया है उसको भी चोड़ना नहीं है वहां भी ऑफिसर अजंडा गार देना है बहुत सारे सीचक हैं सरके टीम में लेकिन कुछ सीचक यहां पर मौजूद हैं सर काफी सारे च्छात्र ऐसे होते हैं जैसे वह लंबे समय से चीजों को बार बार देखने प्रसंड का अस्तर जो पूछा जा रहा है पेपर में उस लेबल के आप प्रैक्टिस सेटों को या हमारे दोबर जो पेड़ बैचने पढ़ाई जा रहे त्योरी क्लासे से उसको बार बार रिवाइस कर रहे हैं तो आपके प्रसं समय रखिए कि उस समय में हम रिवाइस करेंगे उस नोट्स को और वहां से बहुत अच्छा गेन कर पाएंगे मार्स को सारे टीचर स्टुडेंट ऐसे भी होते हैं जो आठ गंटे कोई दस गंटे कोई बारह गंटे लेकिन जैसे ही एक्जाम टाइम आता है कोई लोग सब्सक्राइब कर लेंगे और कोई एक संडर्बुक को पढ़ लेंगे तो उन्हें बहुत हाइब लेकिन यह है कि एक्जाम का जो प्रेशर होता है तो बच्चे लास्ट मोमेंट में आकर 16 गंटा पढ़ते हैं और आपने किये गया मैनत पे यकीन रखना है आप हमारे साथ पढ़े हैं कई सारे यूडूब चैनल सा अपने दिन क्या होगा तो जाहिर सी बात है कि अब जो व इसको प्रीवेस से लेकर के जितने भी टॉपिक वाइस सेक्शन वाइस और जो फुल लिंग टेस्ट है उनको लगाना चाहिए अभी समय बरवाद करने का नहीं है बलकि यही समय आपको बनाएगा तो विजिन अप बहुत अच्छा मैनत कर लिए बस यही आपके लिए काफ समय भी काफी कम है लेकिन हम लोग उसे समय में यह जानेंगे कि जो मास्टर एक होता है कि अच्छे प्लानिंग के साथ हम लोग उसे बैच को लॉंच किया और बैच को पढ़ाने वाले हम लोग टिक है तो उसमें चीजे जो हैंगी तूदे पॉइंट होंगी बहुत सार ऐस उसे तीनों एकजांज में हम लोगोंने बहुत सीजो को एनशाइक किया करेँ कहा से को सम्वह हो रहे हम लोग अधे आने की समभल yarn harina तो उस चीजोगों को हम लोग समराईज और बच्चों को देने के प्रयास करें औखह 1-3 पूर На इसे देनेerson देनेकं है ताकि उनको बिल्कुल प्रबंधन और अक्सर जो विद्यार्थी गलती करते हैं लास्ट आवर में वह यह गलती करते हैं कि पढ़े कुछ और है और मार्केट में कई तरह की बाते आती हैं उन नए किताब की और नई चैनल की और याने मत्रियल की और भटकने लगते हैं तब पढ़े चीज को पुनह रिवीजन करना यहीं अंतर डलता है चाहिए यूपीस एक्जाम हो या फिर आपका सिख्षक भड़ती हो रही बात की बात जहां तक है तो हमको लाता है जो बॉक्स में चीजे दी हो ही जो हाइलाइट किया हुआ है की वर्ट की वर्ट से अलग करेगा उसके के लिए बहुत अधिक समय देने क्या हो सकता नहीं है मेरा यह माना है प्रबंधन उत्क्रिष्ट होगा और अफिसल स्केट्विए अपना इस समाजिक सरोकार को जानता है यह कहने के लिए 2 रुपया है हमेशा से हम लोग आती स्योक्ति पूर्ण बात नहीं आप भी देखे कर रहे हैं कि हर स्कूल में आपको एक नएक हमारे हमारा चात्र जरूर देखने को मिलेगा बाकि दो रुपया में सर अप्लीकेशन पर बैच दे रहे हैं और दावा कर रहे हैं कि हम सिचक बना कर रहेंगे तो आप भी अगर सिचक भरती की तैयारी कर रहे हैं तो एक बार ज जरूर देखिएगा बाकी आप देख रहे थे काबिल नियूज जहिंद